डियर स्टूडेंट्स, तो हम शुरू करते हैं क्लास टेंथ का Mathematics. और Mathematics में सबसे पहले हमें जो चैप्टर पढ़ना है उसका नाम क्या है? Real number. उससे भी पहले मैथ का नाम लेते ही हमारे दिमाग में एक ही नाम आता है, संख्या। तो ये संख्या क्या होती है? संख्या एक मैथमेटिकल ऑब्जेक्ट है जो कि यूज होता है काउंटिंग करने के लिए, वह मेजर करने के लिए। समझ पाए? अब इसमें जो सबसे पहले नंबर गयो, नंबर जैसे एक, दो, तीन, चार, पांच, जीरो, हजार, दो हजार, चार हजार, पांच हजार, बहुत सारे टाइप के होते हैं। अब उनको कैटेगराइज कर दिया गया है ताकि हमें उन्हें पहचानने में आसानी हो। सो इसके लिए जो सबसे पहला जो पार्ट है जो बन के आता है वो हमारा कौन सा आता है? नेचुरल नंबर। उसे हम क्या बोलते हैं? Natural number. Natural number, natural number को हिंदी में हम क्या बोलते हैं? प्राकृत संख्याएं। यानी कि जो संख्या नेचुरल नंबर कही जाती है उसको डिनोट किया जाता है किससे? एन से। किससे डिनोट किया जाता है? एन से। और एन के अंदर जो संख्याएं जो शुरू होती हैं वे कहां से शुरू होती हैं? एक से। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, अप टू इंफिनिटी। क्लियर है बच्चे? अब जरा अगले पढ़ते हैं। अगला जो हमारा होता है वो हमारा होता है होल नंबर। होल नंबर को हम क्या बोलते हैं? पूर्ण संख्या। क्या बोलते हैं इसको? पूर्ण संख्या। पूर्ण संख्या को हम डिनोट करते हैं डब्ल्यू से। अब डब्ल्यू से जब हम इसे डिनोट करते हैं, डब्ल्यू के अंदर जो संख्याएं शुरू होती हैं वो कहां से शुरू होती हैं? जीरो से। यानी कि जीरो, एक, दो, तीन, चार, पांच, अप टू इंफिनिटी। क्लियर है जी? यानी कि हर नेचुरल नंबर एक कौन सा नंबर होता है? होल नंबर होता है। होल का मतलब होता है पूर्ण। होल का नंबर क्या, होल नंबर का क्या मतलब होता है? पूर्ण। अब इसके साथ साथ जो हमारा जो तीसरा जो कंसेप्ट आता है पढ़ने के लिए वो हमारा क्या आता है? इंटीजर। क्या आता है बच्चे? इंटीजर। अब इंटीजर को हम हिंदी में क्या बोलते हैं? पूर्णांक। क्या बोला जाता है? पूर्णांक। और पूर्णांक को हम किससे डिनोट करते हैं? डब्ल्यू से। किससे डिनोट करते हैं? डब्ल्यू से, सॉरी जेड से।
जेड के अंदर कहां से संख्याएं शुरू होती हैं? माइनस के अनंत, यानी कि नेगेटिव इंफिनिटी, उसके साथ माइनस का दो, माइनस का एक, जीरो, जीरो, साथ में एक, दो और साथ में प्लस का इंफिनिटी तक, यानी कि पॉजिटिव के अनंत तक सबका सब मटेरियल, यानी कि नेगेटिव इंफिनिटी से लेके पॉजिटिव इंफिनिटी तक जो भी समअप मटेरियल है वो हमारा क्या होता है? इंटीजर। यानी कि हम ये बात बोल सकते हैं कि एक प्राकृत संख्या हमारी पूर्णांक होती है, एक पूर्ण संख्या भी क्या होती है? हमारी पूर्णांक होती है। तो हमने अब तक ये तीन कंसेप्ट पढ़ लिए। अब चौथे कंसेप्ट में चलते हैं जिसे है बोला जाता है क्या? Rational number. Rational number, rational number को बच्चे हम हिंदी में बोलते हैं परिमेय संख्या। क्या बोलते हैं? परिमेय संख्या। और इससे डिनोट किससे किया जाता है? इसे डिनोट किया जाता है क्यू से। इसे डिनोट किया जाता है क्यू से। यानी कि कौन सी संख्या रैशनल नंबर होती है, हमें कैसे पता लगेगा कि वो संख्या रैशनल नंबर है कि क्या है? इसके लिए एक स्टैंडर्ड नोटेशन है। स्टैंडर्ड नोटेशन क्या है? Any number that can that can be written in the form of P by Q, means <clears throat> in this P by Q form where Q is not equal to zero. यानी कि इस बात को जरा और जरा इस बात को समझ लेते हैं कि इस बात को कहने का क्या अर्थ है। इसके लिए इस P को जरा समझे। हम कोई भी नंबर लिखते हैं, हम कोई भी नंबर रे-, रेशियो में लिखते हैं तो उस रेशियो का अर्थ क्या होता है जरा इसको समझ लेते हैं हम। जैसे मैंने लिखा कोई नंबर थ्री बाय फोर, क्लियर है। इसके अंदर जो, जो थ्री होता है वो क्या होता है? न्यूमरेटर, और हिंदी में इसे क्या बोलते हैं? अंश, और ये क्या होता है? डिनोमिनेटर, इसे हम क्या बोलते हैं? हर। यानी कि any number that can be written in the form of numerator बटे denominator, that number is called rational number. Yes और नो? और वहां पे एक कंडीशन और लगा रखी है कि, कि जो क्यू है, जो हमारा नीचे वाला जो नंबर है, यानी कि जो नंबर हमारा डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है, जो हमारा नंबर हर में लिखा हुआ है, वह नंबर जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। वो नंबर जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। यानी कि वो सारे नंबर कौन से होंगे? रैशनल नंबर होंगे। क्लियर है जी? <clears throat> अब जरा इस बात को समझ लें कि ये जीरो के बराबर हो जाए तो को क्या घटना घट जाए। अब इस बात को समझने के लिए आपके थोड़े बेसिक मजबूत होने चाहिए। अगर यहाँ पे जीरो हम रख देंगे तो ये एक ऐसी टर्म बन के आएगी जो कि नॉट डिफाइन बोली जाती है Mathematics में। क्या बोली जाती है बच्चे? नॉट डिफाइन, यानी कि जिसका अभी तक कोई किसी को पता नहीं है इस बात का मतलब क्या है क्या नहीं है, सब बोलते हैं इसे क्या, नॉट डिफाइन। क्लियर है जी? अब रैशनल नंबर हमने सीख लिया कि ये रैशनल नंबर है। इसमें थोड़ा सा आपको और थोड़ा इलेबरेट करके समझा देता हूं मैं। अब इसमें <clears throat> जो आपके नेचुरल नंबर हैं वो सारे के सारे क्या होते हैं, रैशनल नंबर होते हैं। जो आपके सब के सब होल नंबर हैं वो सारे के सारे क्या होते हैं, रैशनल नंबर होते हैं। जो आपके इंटीजर आपको दिख रहे हैं वे सब के सब क्या होते हैं, आपके रैशनल नंबर ही होते हैं। क्लियर है जी? यानी कि जो ऊपर के तीनों जो कंसेप्ट लिखे हुए हैं उन तीनों कंसेप्टों को समअप करके तुम रैशनल नंबर में लिख सकते हो। यानी कि every natural number is rational number, every whole number is rational number, every integer is rational number और vice versa is not true. Clear है जी? यानी कि इनका उल्टा सच नहीं है, यानी कि rational number, every rational number is not natural number. Yes और नो? इनका उल्टा सही नहीं है, सही हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, वो डिपेंड करता है हमें क्वेश्चन कैसा दिया जाता है उसके ऊपर। क्लियर है? तो हमने सीख लिया है चारों चीजें। अब हम पांचवी चीजें सीखते हैं। पांचवा हमारा होता है इररेशनल नंबर। इररेशनल नंबर हमने सीखा natural, uh, number, whole number, integer, rational number. Rational number में हमने सीखा कि जो नंबर p बटे q की फॉर्म में लिखा जाता है और जहां q जीरो के बराबर नहीं होता वो संख्याएं कौन सी होती हैं, रैशनल नंबर होती हैं। अब मैं इसको थोड़ा और इलेबरेट वे में आपको समझाता हूं। ये हमारे टेंथ के सिलेबस में भी है और हमें जानना जरूरी भी है। अब देखिए जरा, जो कोई भी नंबर, जो नंबर p बटे q की फॉर्म में लिखा जाता है उसके लिए हमारे पास दो कैटेगरीज हैं। कौन सी कैटेगरीज हैं? दो कैटेगरीज हैं। समझ लें इन दो कैटेगरीज को। दो कैटेगरीज कौन कौन सी होती हैं? पहली होती है टर्मिनेटिंग। टर्मिनेटिंग का मतलब क्या होता है? रुक जाओ। क्या होता है? रुक जाओ। टर्मिनेटिंग का मतलब रुक जाना, कहीं पे टर्मिनेट हो जाना। टर्मिनेट का मतलब एंड, यस और नो। और दूसरा हमारा क्या होता है? नॉन टर्मिनेटिंग। क्या होता है? नॉन टर्मिनेटिंग, यानी कि जो कभी नहीं रुकेगा, जो कभी नहीं रुकेगा वो हमारा क्या होता है? नॉन टर्मिनेटिंग। क्लियर है? अब टर्मिनेटिंग में हम देखते हैं, टर्मिनेटिंग में जैसे मैंने नंबर लिखा three by five, three by five को हम क्या बोलते हैं? Zero point six. Yes और नो? ऐसे ही अगर मैं और नंबर लिखूं one by two, one by two क्या होता है? ज़ीरो पॉइंट फाइव। क्लियर है? ऐसे ही मैंने लिखा वन बाय फाइव, वो क्या होता है? ज़ीरो पॉइंट टू। क्लियर है जी? ये तीनों के तीनों हमारे क्या होते हैं? टर्मिनेटिंग। क्या होते हैं हमारे? टर्मिनेटिंग, यानी कि इनके बाद दशमलव के बाद ये रुक जाते हैं। रुक गया ये भी, ये भी रुक गया, ये भी रुक गया। अब आते हैं नॉन टर्मिनेटिंग में। नॉन टर्मिनेटिंग में एग्जांपल बताता हूं आपको, जैसे होता है one by six, one by three, one by seven. Clear? One by six को हम क्या लिखते हैं? Zero point one double six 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 up to infinity, up to Anant. Clear है? अगला कौन सा है? One by three. One by three को हम क्या बोलते हैं? Zero point three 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 up to infinity. Clear है? इसके बाद आता है one by seven, zero point fourteen twenty eight fifty seven, ये दोबारा फिर रिपीटिंग रिपीटिंग। क्लियर है जी? ये बार बार ऐसे ही चलता रहेगा, यानी कि ये कभी नहीं रुकने वाले। यानी कि जहां पे आपको दशमलव के बाद इंफिनिटी लगा दिख जाए, वो नंबर हमारे कौन से होते हैं? नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल सिस्टम के पार्ट होते हैं वो। क्लियर है जी? अब जरा इन बात को और समझ लेते हैं, हमें कैसे पता लगे या ऐसी कौन सी कैटेगरी है जिस पे टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग डिसाइड हो गए। एक बात समझ लें, टर्मिनेटिंग हम उसे बोलेंगे जहां पे डिनोमिनेटर में, यानी कि जहां पे हर के अंदर या तो दो आए या फिर पांच आए या फिर दोनों। इस बात को थोड़ा और समझ लें, मैं दोबारा बोल रहा हूं, या तो दो आए या फिर क्या है पांच आए या फिर क्या है दोनों आए, वही नंबर क्या होंगे, केवल वही नंबर क्या होंगे, टर्मिनेट होंगे। और दुनिया में कोई नंबर वो नहीं रोक सकता, वो हमेशा ही क्या रहेंगे, नॉन टर्मिनेटिंग रहेंगे। क्लियर है जी? यानी कि दो की पावर एन हो या पांच की पावर एम हो, इनके एक्सपोनेंट भी अगर होते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है। जैसे मैं यहां पे लिख दूं one by four, one by four हमारा बच्चे कितना होता है, वन बाय फोर हमारा होता है जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव। ये हमारा क्या हो गया, टर्मिनेट हो गया, टर्मिनेटिंग डेसिमल सिस्टम। क्लियर है जी? अब नॉन टर्मिनेटिंग में आ जाते हैं। नॉन टर्मिनेटिंग भी दो टाइप की होती है। नॉन टर्मिनेटिंग में एक तो ऐसा नंबर, जैसे देखो आप यहाँ पे zero point one six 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 six, ये इन्फिनिटी तक जा रहा है, क्लियर है, लेकिन ये रिपीट भी हो रहा है, यस और नो। यहां भी हमने क्या देखा, ये रिपीट भी हो रहा है, और यहां भी ये क्या, क्या हो रहा है, रिपीट होगा। ये आगे भी क्या आएगा बच्चे, इसके अंदर, इसके अंदर जो आगे आता है वो भी हमारा क्या आता है, Fourteen twenty eight fifty seven up to infinity, ऐसा ही चलता है इसके अंदर। क्लियर है जी? कई बार जैसे zero point three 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 up to infinity, clear है जी? ऐसे एग्जाम्पल को जो आपने ये एग्जाम्पल लिखा ना यहाँ पे, जो मैंने यहाँ पे ये एग्जाम्पल हमने सीखा है one by three is equal to zero point three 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 up to infinity, इसे हम क्या बोलते हैं? इसे हम बोलते हैं non terminating with repeating. With repeating, repeating का मतलब समझ लें रीअकरिंग, इसी को ही बोलते हैं हम क्या? रीअकरिंग। अगर आपको ये इन दोनों में से कोई भी चीज दिखी मिले तो समझ जाओ कौन से एग्जाम्पल की बात हो रही है। क्लियर है जी? अब भैया फिर ये क्या है? क्लियर है? ये क्या है? ये हमारे कौन से नंबर होते हैं? ये हमारे होते हैं mixed non terminating decimals. Clear है बच्चे? मेरे ख्याल से समझ पाए होगे कि ये जो क्या होते हैं टर्मिनेटिंग, ये क्या होते हैं नॉन टर्मिनेटिंग, रिपीटिंग, रिकरिंग। या इन तीनों में से या तो ये बोला जाए नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग या बोला जाए नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग, समझ जाना किसकी बात हो रही है, इन्हीं की बात हो रही है जो एक ही नंबर बार बार रिपीट होता है जिसमें। क्लियर है जी? और अगर 0.1666 या फिर 0.14 28 57 फिर दोबारा रिपीट होगा, फिर दोबारा रिपीट होगा, फिर दोबारा रिपीट होगा, ये रिपीट होते रहेंगे, ये रिपीट होते रहेंगे, तो हम इसे क्या बोलते हैं, इस टाइप को mixed non terminating decimal system. Clear है जी? तो हमने सीख लिया नॉन टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग। <clears throat> अच्छा जी, अब इसमें तीसरी कैटेगरी और आती है नॉन टर्मिनेटिंग में। पहली कैटेगरी कौन सी? नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग। दूसरी कैटेगरी कौन सी? Mixed non terminating decimal. Clear है? तीसरी कैटेगरी और होती है बच्चे, तीसरी कैटेगरी में उसका सबसे बेस्ट एग्जांपल होता है हमारा पाई। क्या होता है हमारा पाई? पाई नंबर, पाई को एक बार समझ ले बच्चे, पाई हमारा कितना होता है? 3.14, उसे इन्फिनिटी तक लिखा जाता है। क्लियर है जी? ऐसा माना गया है कि ये 300 नंबर के बाद फिर रिपीट करता है, लेकिन वो बहुत ज्यादा हो जाते हैं, इसलिए हम ऐसे नंबर को हम इसलिए ऐसे नंबर को हम क्या बोलते हैं, this number is non repeating and this इस नंबर को हम क्या बोलते हैं, non, non repeating and not recurring. यानी कि ये रिकर भी नहीं कर रहा और रिपीट भी नॉन रिपीटिंग भी है, यानी कि एक नंबर को ये बार बार रिपीट नहीं कर रहा। क्लियर है जी? एक नंबर को ये बार बार रिपीट नहीं कर रहा। नॉन टर्मिनेटिंग तो है ये, रुकेगा तो अब भी ये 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 भी नहीं, लेकिन ये नॉन रिपीटिंग है। ये एक नंबर को बार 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 रिपीट नहीं करेगा। जैसे यहाँ पे रिपीट हो रहा है zero point one double six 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 six, यहाँ पे जीरो पॉइंट चौदह अट्ठाईस सत्तावन, फिर चौदह अट्ठाईस सत्तावन, फिर चौदह अट्ठाईस सत्तावन, ऐसे हो रहा है। ये ऐसा नहीं है। ऐसा नंबर क्या होता है? नॉन रिपीटिंग, नॉट रीअकरिंग। ऐसे नंबर को, जो नंबर नॉन रिपीटिंग हो और नॉट रीअकरिंग हो, ऐसे नंबर को हम क्या बोलते हैं? इरेशनल नंबर। ऐसे नंबर को हम क्या बोलते हैं बच्चे? इरेशनल नंबर। क्लियर है जी? यानी कि the a number that is a number that is not repeating, और इसे क्या बोल सकते हैं? नॉट रीअकरिंग। ऐसे नंबर को हम क्या बोलते हैं? इरेशनल नंबर। इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल जो होता है बच्चे, वो हमारा क्या होता है? पाई। किसी ओलंपियाड में क्वेश्चन पूछा है कि जो एक पाई है वो क्या है, जो एक पाई है वो क्या है, क्या ये इरेशनल नंबर है या रेशनल नंबर है? उसमें अधिकतर बच्चों ने जवाब दिया है क्या? दैट इज रेशनल नंबर, क्योंकि हम सब जानते हैं पाई किसके बराबर होता है, बाईस बटे सात के। लेकिन उसने पूछा किस सेंस में था, इस सेंस में था। क्लियर है जी? या कई बार हमें इसकी पूरी डेफिनेशन मिल नहीं पाती है रेशनल नंबर की, तो आपको पूरी कर देता हूं। ऐसा नंबर जो नॉट रिपीटिंग हो और नॉट रिकरिंग हो, साथ में ऑल ग्रीक लेटर, जितने भी ग्रीक भाषा के वर्ड हैं, जितने भी Greek letter, all Greek letter, जितने भी ग्रीक भाषा के लेटर हैं, सबके सब क्या होंगे हमारे? इरेशनल होंगे। जैसे पाई होता है, जैसे प्लैंक्स कांस्टेंट होता है, जैसे गैस कांस्टेंट होता है, ये सारे के सारे नंबर कितने होते हैं बच्चे? ये सारे के सारे नंबर होते हैं हमारे क्या? इरेशनल नंबर। तो करते हैं अगला कंसेप्ट।